सो हे गाइस आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ the frog Korean drama series को, जो कि हाल ही में नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ हुई एक हॉरर थ्रिलर मिस्टीरियस ड्रामा है और इसे अब तक 8 आउट ऑफ़ द 10 की रेटिंग भी मिल चुकी है। इस कहानी में हमें दो फैमिली की स्टोरीज देखने को मिलती है। दोनों रेंटल हाउस के बिज़नेस से जुड़े हुए थे, सब सही चल रहा था, मगर अचानक इनके गेस्ट हाउस में एक साइकोपैथ की एंट्री होती है, जिसके बाद बच्चे से लेकर बूढ़े तक की ज़िंदगी बिल्कुल उथल पुथल हो जाती है। पूरा माजरा क्या है ये जानने के लिए आप इस स्टोरी को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि ये स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो कहानी की शुरुआत एक घने जंगल से होती है, जहां कुछ तो गलत हुआ था। पर सवाल ये था कि अगर इतने घने जंगल में एक पेड़ गिरा है और उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है तो गिरने की आवाज़ हुई भी थी या फिर सन्नाटा था। यानी अगर जंगल में कुछ घटना घटी और उसे किसी ने नहीं देखा तो क्या वो घटना हुई थी या फिर ये एक वहम था? परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आगे समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। आगे सीन योंग नाम की एक अधेड़ उम्र के आदमी पे शिफ्ट होती है, जो घने जंगल में एक रेंटल प्रॉपर्टी चलाता था। शहर से इतनी दूर होने की वजह से यहाँ इक्के दुक्के गेस्ट ही आया करते थे। योंग का एक चाय नाम का एक दोस्त भी था, जो पास में ही एक गेस्ट हाउस चलाता था और बीच बीच में उससे मिलने जाया करता था। इसके बाद मिन को दिखाया जाता है, जो हौसू पुलिस स्टेशन जाती है, जहां पूरा पुलिस स्टेशन खाली पड़ा हुआ था। तभी एक पुलिस ऑफिसर आता है। इससे पहले कि मिन उससे कुछ कह पाती, उस पुलिस वाले की गर्लफ्रेंड का कॉल आ जाता है, तो वो उससे बात करने लगता है और कहता है कि जाने मन, मैं तो बिल्कुल फ्री हूँ, बस एक औरत कंप्लेन लिखवाने आई हुई है। फिर वो नोटिस करता है कि वो औरत तो जा चुकी है। मिन के बॉक्स को देखकर पता चलता है कि वो कोई आम औरत नहीं बल्कि एक सीनियर पुलिस ऑफिसर मिन थी, जो कल से ड्यूटी ज्वाइन करने वाली थी और उसका फ़र्स्ट केस साल 2001 में स्टार्ट हुआ था। अब यहाँ से स्टोरी साल 2001 में शिफ्ट होती है। सैंगजू नाम का एक जवान आदमी शहर से दूर लेक व्यू motel नाम से एक motel चलाया करता था। इस काम में उसकी वाइफ योन भी उसका साथ दिया करती थी। साथ ही सैंगजुन का भी एक चोटी वाला दोस्त जोंग था, जो बिल्कुल नकारा था, पर वक्त आने पे वो सैंगजुन का साथ दिया करता था। जोंग की मॉम अपने बेटे से ज़्यादा सोंगजुन को पसंद करती थी, क्योंकि वो बहुत मेहनती था। वो एज ए गिफ्ट उन्हें टॉवल सेट देता है, क्योंकि आज सैंगजुन motel के तीन साल पूरे हो चुके थे और उसका काम दिन ब दिन तरक्की ही करता जा रहा था। वो अपने गेस्ट का बहुत ख्याल रखता था। वो अपने गेस्ट को भी टॉवल सेट गिफ्ट करते हुए कहता है कि अपने फ्रेंड्स और फैमिली को भी हमारा motel रिकमेंड कीजिएगा। वहीं प्रेजेंट में योंग अपने motel के कपड़े वगैरह लॉन्ड्री में देने जा रहा था, तभी रास्ते में उसे एक कार फंसी हुई दिखती है, जिसमें स्योंगा नाम की एक खूबसूरत औरत अपने बेटे हियोन के साथ थी, इसलिए योंग उसकी कार निकालने में मदद करता है और फिर लॉन्ड्री चला जाता है। फिर जब वो वापस अपने motel आता है तो देखता है कि स्योंगा अपने बेटे के साथ उसी के motel में आई हुई है और योंग का फ्रेंड चाई उसे motel दिखा रहा है। दरअसल चाई के गेस्ट हाउस का एसी खराब हो गया था, इसलिए वो अपने गेस्ट को योंग के होटल ले आया था। ये देखकर योंग कहता है कि स्विमिंग पूल को जल्द ही मैं रेडी कर दूंगा, पर स्योंगा का कहना था कि उसे पानी से बहुत डर लगता है, इसलिए वो स्विमिंग पूल में नहीं जाती। पर उसके बेटे ह्योन को स्विमिंग पूल बहुत पसंद था, इसलिए चाहे ह्योन के साथ स्विमिंग पूल में खूब मस्ती करता है। दूसरी ओर योंग स्योंगा के कहने पे रिकॉर्ड प्लेयर की वैनल लाकर गाना बजा देता है। तभी बारिश भी शुरू हो जाती है। बारिश में भीग कर ह्योन और चाई खेल रहे होते हैं। वो वाटर गन से योंग को भी भगा देते हैं। ह्योन बहुत ही प्यारा बच्चा था, उसकी तबीयत ना खराब हो जाए इसलिए योंग उससे टावल लाकर पूछता है और फिर अपनी मॉम के पास चले जाने को कहता है। सीन पास्ट में शिफ्ट होती है। वहाँ भी तेज बारिश हो रही थी। चोल नाम के एक आदमी की कार का फ्यूल खत्म हो गया था, इसलिए वो सेंगजुन के motel के पास कार पार्क करके सोचने लगता है कि अब क्या किया जाए। तभी सेंगजुन की नजर उस पे पड़ती है। वो जाकर चोल से बात करता है और उसे आज की रात अपने motel में गुजारने को कहता है, जिसके लिए चोल भी राजी हो जाता है। पूरी रात बारिश होती है। सीन प्रेजेंट में आता है। बारिश के मजे लेने के लिए योंग और चाई साथ में शराब पीकर सो जाते हैं। अगली सुबह चाई देर तक सोता है और योंग थोड़ा जल्दी जाग जाता है, इसलिए वो सुपरमार्केट जाकर सब्जियों की खरीदारी करता है। तभी उसकी डॉटर का कॉल आता है। वो अगले हफ्ते उससे मिलने वाली थी। साथ में वो अपने एक मेल फ्रेंड को लाने की परमिशन भी मांगती है, जिसके लिए योंग थोड़ा सोचकर मान जाते हैं। हालांकि वो समझ ही चुके थे कि वो फ्रेंड कहकर अपने बॉयफ्रेंड को साथ लाने वाली है। इसके बाद जब वो सुपरमार्केट से घर आ रहा होता है तो रास्ते में स्योंगा को स्मोक करते हुए देखता है। वो चुपचाप अपने motel आता है तो देखता है कि एक इन्वेलप में उसके motel का रेंट रखा हुआ है और वैनल पे गाना बज रहा है। वो वैनल बंद करके जाने लगता है तो उसे अपने हाथ पे खून दिखाई देते हैं, जिससे वो घबरा जाता है। वो वैनल को चेक करता है तो सच में उसमें खून लगे हुए थे। इसके बाद सीन पास्ट में शिफ्ट होती है।
जुन रात भर रिसेप्शन पे ही सो गया था। सुबह उसकी वाइफ आकर कहती है कि तुम घर जाकर आराम करो, मैं यहाँ सब संभाल लूँगी। दूसरी ओर आज मिन के जॉब का पहला दिन था। उसे एक कॉल आती है जिसमें एक लेडी काफ़ी घबराई हुई थी। वो इस चीज़ को इग्नोर नहीं करती और अपने साथियों के साथ जिस घर से कॉल आई थी वहाँ पहुँच जाती है। सेंगजुन और जोंग पुलिस की गाड़ी देखकर चौकन्ने हो जाते हैं, क्योंकि उनके इलाके में जल्दी पुलिस नहीं आया करती थी, इसलिए वो जल्दी से देखने जाते हैं तो पता चलता है कि पुलिस सेंगजुन के motel ही आई हुई है। मीडिया वाले भी आ चुके हैं, जिन्हें पुलिस वाले बैरिकेड लगाकर अंदर जाने से रोक रहे हैं। सेंगजुन किसी तरह पुलिस वालों से लड़ते झगड़ते अंदर जाता है। अंदर उसकी वाइफ बेसुध पड़ी थी। तब वो पुलिस को बताता है कि मैं ही इस motel का मालिक हूँ। तब पुलिस वाले चियोल की फ़ोटो दिखाकर कहते हैं कि ये एक सीरियल किलर है और इसने किसी का खून किया है। क्या तुम बता सकते हो ये यहाँ से कितने बजे गया है? ये सुनते ही संगजुन के माइंड में सारी इंसिडेंट की पिक्चर बनने लगती है। दरअसल जब रात में संगजुन रिसेप्शन पे ही सो गया था, तब चियोल अपने रूम से बाहर निकलकर अपने कार में गया, जहां उसने एक लड़की को बेहोश करके रखा था। फिर वो उस लड़की को अपने रूम में लेकर आया और उसके साथ गलत करने के बाद उसे टुकड़ों में काट दिया। रियल में संगजुन उस रूम में जाता है और वहाँ का माजरा देखकर सुन रह जाता है, क्योंकि चियोल ने बड़ी ही बेरहमी से उस लड़की को काटा था। सारा सफ़ेद बिस्तर सुर्ख लाल हो चुका था। जल्दी से पुलिस वाले सेंगजुन को वहाँ से निकालते हैं, क्योंकि ये माजरा देखने में काफ़ी ट्रॉमेटिक हो सकता था। प्रेजेंट में योंग स्योंगा को पकड़ने के लिए वापस जाता है, पर वो जा चुकी थी। ध्यान भटकाने से उसकी कार का एक्सीडेंट होते होते बचता है। जिस कार से योंग की कार टकराने वाली थी उसमें कोई और नहीं बल्कि मिन थी। वो योंगा के हाथ में खून देख लेती है। उसे लगता है कि ये खून अभी लगा है, इसलिए वो उसे कॉटन देती है हाथ साफ़ करने के लिए। योंग उसकी कार देखकर समझ जाता है कि मिन एक पुलिस ऑफिसर है। एक बार उसके मन में आता है कि वो स्योंगा की जुर्म की बात उसे बता दे, पर फिर वो डर के चुप हो जाता है। वो वापस घर आता है और जिस रूम में स्योंगा रह रही थी उसे अच्छे से चेक करता है। उसे वॉशरूम से ब्लीचिंग की स्मेल आती है, यानी उसने अच्छे से सफ़ाई कर दी थी। अगर अब वो पुलिस को इन्फॉर्म करेगा भी तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसके बाद वो अपने कार का डैश कैम चेक करता है, जिसमें उसे वीडियो मिलती है कि वो जाते वक्त यहाँ से अकेली गई है। इससे योंगा को लगता है कि कहीं मुझे कोई वहम तो नहीं हुआ कि स्योंगा अपने बेटे के साथ आई थी, इसलिए वो पुरानी वीडियो चेक करता है, जिसमें उसे ह्योन दिखाई देता है, यानी कि स्योंगा ने अपने बेटे का खून कर दिया और उसकी लाश को अपने बैग में डालकर यहाँ से चली गई। यही सब सोचकर योंग का दिमाग खराब हो रहा होता है कि वो अपने मासूम से बेटे की जान कैसे ले सकती है। वो पुलिस को इन्फॉर्म करने के लिए नंबर डायल कर लेता है, पर फिर अंजाम सोचकर डर जाता है, क्योंकि अगर एक बार हल्ला हो गया कि उस motel में किसी का खून हुआ है तो लोग वहां आना बंद कर देंगे। इसलिए योंग इस घटना को अपने वहम सोचकर भूल जाने का फैसला करता है। वो अच्छे से पूरे motel की साफ सफाई कर देता है ताकि खून का कोई सबूत बचे ही ना। वहीं पास्ट में पुलिस कातिल चियोल को पकड़ लेती है, उसे तो उसके किए की सजा मिल जाती है, मगर इससे सैंगजुन और उसके परिवार का जीना हराम हो जाता है। उसका motel खूनी motel के नाम से बदनाम हो जाता है। इस घटना को छह महीने गुजर चुके थे, पर लोगों ने न सिर्फ उनके motel में आना बंद कर दिया था, बल्कि उन्हें बुली भी करने लगे थे, जिससे सैंगजुन हार मानकर motel बेचने का फैसला करता है, जिससे हस्बैंड वाइफ में भी झमेला शुरू हो जाता है, क्योंकि उनका बेटा गिहो मिडिल स्कूल जाने वाला है, पर उनके पास इनकम का कोई जरिया नहीं है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो वो लोग रोड पे आ जाएंगे। इस तरह योन को सैंगजुन को सुनते हुए देखकर जोंग को बुरा लग जाता है। वो योन से झमेला करने लगता है कि जो कुछ भी हुआ उसमें सैंगजुन की कोई गलती नहीं थी, पर ये चीज सैंगजुन से बर्दाश्त नहीं होती कि जोंग उसकी वाइफ से ऊंची आवाज में बात कर रहा है, इसलिए वो जोंग पे हाथ उठा देता है। तब इन दोनों की लड़ाई को जोंग की मॉम रुकवाती है, पर सैंगजुन के मन में बहुत गुस्सा भरा हुआ था। वो अपने motel की चीजों को तोड़ फोड़ कर अपना गुस्सा बाहर निकालता है, पर इससे उसके हाथ भी जख्मी हो जाते हैं। घर खर्च चलाने के लिए सैंगजुन की वाइफ योन एक रेस्टोरेंट में काम करने लगती है, पर इतनी टेंशन की वजह से वो वहां से शराब चुरा कर पीने लगती है और उसकी चोरी एक दिन रेस्टोरेंट की ऑनर पकड़ लेती है। वो अकेले में ले जाकर योन को बहुत सुनाती है कि तुम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं हो, वो तो तुम्हारा हस्बैंड भला आदमी है, इसलिए मैं तुम्हें काम से नहीं निकाल रही हूँ। इससे योन भड़क जाती है। वो उससे कहने लगती है कि पक्का तुम्हारा मेरे हस्बैंड से चक्कर चल रहा है। इसके बाद सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होती है। उस घटना को एक साल से ज्यादा गुजर चुका था। योंग उस घटना को भूलकर आगे बढ़ चुका था। आज उसकी डॉटर अपने इन लॉज के साथ आने वाली थी, मगर उससे पहले सोंगा वापस आ जाती है। उसे देखकर योंग सुन्न रह जाता है। उसे अंदाजा भी नहीं था कि जिस चीज को भूलकर वो आगे बढ़ चुका है वो फिर से उसके सामने आकर खड़ी हो जाएगी। वो कहती है कि मुझे यहाँ रूम चाहिए, जिसके लिए योंग साफ़ साफ़ मना करते हुए कहता है कि आज मेरे गेस्ट आने वाले हैं। तभी उसके डॉटर और उसकी फैमिली आ जाती है। उस, उसके सामने सोंगा बड़ी ही मासूम बनते हुए कहती है कि देखो ना, मैंने पहले से बुकिंग नहीं की है और मुझे यहाँ एक दो हफ़्ते के लिए रूम चाहिए, पर लगता है कि अब मुझे वापस जाना होगा। इससे योंग की डॉटर कहती है कि कोई नहीं, वैसे भी रात तक मैं वापस चली जाऊँगी, इसलिए आप यहाँ रह सकती है। अब योंग को कुछ बोलने में नहीं बनता, इसलिए सियोंगा वहाँ रहने लगती है। अगले दिन डरते हुए योंग उससे पहले की बात छेड़ता है, पर सियोंगा बिल्कुल मुकर जाती है। पिछली बार जब वो आई थी तो कह रही थी कि उसे पानी से डर लगता है, मगर इस बार तो वो जलपरी की तरह स्विमिंग पूल में स्विम कर रही थी। इससे योंग हैरान हो जाता है। पास्ट में भी एक साल गुजर चुके थे। सैंगजुन और उसकी वाइफ योन एक ब्रोकर से अपने motel बेचने की बात करते हैं। अब वो कम दाम पे भी motel बेचने को तैयार थे, इसलिए उन्हें लगता है कि अब तो ये डील हो ही जाएगी। इसी खुशी में योन घर आकर अपने हस्बैंड और बेटे को अच्छे से खाना खिलाती है। इसके बाद सैंगजुन जोंग से अपनी बुरी किस्मत की शिकायत करता है कि बचपन में ही मेरे पेरेंट्स गुजर गए। जिस अंकल ने मुझे बड़ा करने की ज़िम्मेदारी उठाई, उसे भी जुए की लत थी, वो भी एक दिन भाग गया। तब मैंने कंस्ट्रक्शन साइट में मजदूरी करके अपना पेट पाला, पर इस काम में मुझे एक शहर से दूसरे शहर भटकना पड़ता था, इसलिए मैंने एक फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दिया। पर कुछ ही दिनों के बाद उस फैक्ट्री का मैनेजर घोटाला करके भाग गया, पर मैंने उसे पकड़कर कंपनी का बड़ा नुकसान होने से बचाया। इससे कंपनी के हेड ने खुश होकर मुझे इंचार्ज बना दिया। वहीं मैं योन से मिला जो कि एक असिस्टेंट का काम करती थी। मुझे तो पहली नजर में ही उससे प्यार हो गया था, पर वो मुझे पसंद करती थी। तब मैंने उसके पीछे पड़कर उसे मनाया और हमने शादी कर ली। फिर मैंने उस फैक्ट्री को भी खरीद लिया, पर फिर देश में आर्थिक तंगी आ गई और उस वक्त मैंने फैक्ट्री बेचकर यहाँ एक motel का बिज़नेस स्टार्ट किया। मेरी ज़िंदगी में इतने उतार चढ़ाव आए, पर मैंने कभी हिम्मत नहीं हारी। जब भी मुझे लगा कि अब सब कुछ खत्म हो गया है, तभी ऊपर वाले ने मेरे लिए नया रास्ता खोल दिया। उम्मीद करता हूँ कि इस बार भी ऐसा ही हो। इधर उसका बेटा हिगो अपने फ्रिज से शराब के कई सारे बोतल चोरी करके अपने स्कूल के बुली गैंग के पास ले जाता है। उन्होंने हिगो से उसकी मॉम की नींद की दवाई भी मंगवाई थी, उसे ही वो शराब में मिक्स करके पीने लगते हैं, जिससे एक बच्चे की हालत ज़्यादा खराब हो जाती है, जिससे इनका भांडा फूट जाता है। बुली गैंग सारा इल्ज़ाम हिगो पे डाल देता है कि वो ही मास्टरमाइंड है, उसने ही हमें नशा करने के लिए बहकाया था, जिसके बाद पुलिस हिगो से पूछताछ करने आती है, लेकिन तभी हिगो बेहोश हो जाता है, क्योंकि बुली गैंग ने सबसे पहले ज़्यादा शराब हिगो को ही पिलाई थी। उसकी हालत इतनी खराब हो जाती है कि उसे हॉस्पिटल ले जाना पड़ता है। इस घटना के बाद योन को पता चलता है कि कैसे बुली गैंग उसके बेटे को बुली कर रहे थे। ये कहकर कि अगर तुम हमारी बात नहीं मानोगे तो हम तुम्हारे खूनी motel को जलाकर राख कर देंगे। इस बारे में जब सैंगजुन को पता चलता है तो वो पेरेंट्स टीचर मीटिंग में बड़े ही गुस्से में जाता है और जो भी उसके बेटे के खिलाफ बोलता है, उस पे वो हाथ उठा देता है, जिससे इनकी मुश्किलें और बढ़ जाती है, क्योंकि सैंगजुन को पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। तब जोंग की मॉम जिसकी कमिश्नर से जान पहचान थी, वो सैंगजुन को रिहा करवाती है। आगे सैंगजुन को पता चलता है कि उसने जिस पे हाथ उठाई थी, उसके रिलेटिव भी उसकी motel खरीदने वाले थे। अब वो दुश्मनी निकालने के लिए वो motel खरीदने से पीछे हट गए थे, जिससे सैंगजुन की आखिरी उम्मीद भी टूट जाती है। वहीं योन के दिमाग से अब भी उस मरी हुई औरत का ख्याल नहीं निकल रहा था। वो जब भी उस रूम में सफ़ाई के लिए जाती थी तो उसकी यादें ताज़ा हो जाती थी और वो पहली बार की तरह ही बिल्कुल डर सहम सी जाती थी। इससे योन काफ़ी तंग आ चुकी थी। एक दिन वो लेटर में अपनी फैमिली से माफ़ी मांगते हुए अपनी सारी फीलिंग लिखती है और फिर खुद की जान ले लेती है। नेक्स्ट सीन में सैंगजुन ऑफिसर मिन के साथ कातिल चोल से मिलने जेल में जाता है और पूछता है कि मैंने और मेरे परिवार ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था, तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया? जिस पे चोल उल्टा सैंगजुन को भी ब्लेम करते हुए कहता है कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, गलती तो तुम्हारी है, मैं तो बस रोड पे था, तुम आए थे मेरे पास ये कहते हुए कि आज की रात हमारे motel में गुजार लीजिए, इसलिए तुम्हारे परिवार के साथ जो हुआ वो तो बस बदनसीबी थी, मेरी कोई गलती नहीं थी, जब मैंने कुछ किया ही नहीं है तो मैं तुमसे माफ़ी क्यों मांगूं? जिसके बाद सैंगजुन को रियलाइज़ होता है कि वो एक मेढक बन गया है, यानी कोई भी एक पत्थर उछालता है जो किसी मेढक को जाकर लगती है, उस पत्थर की वजह से मेढक की जान जाए या उससे गहरी चोट आए, कोई उसकी परवाह नहीं करता और बेचारा मेढक अपनी किस्मत को कोसता है कि मैंने तो कुछ गलत किया ही नहीं था, तो फिर मेरे साथ ऐसा क्या हुआ, मुझे किसी ने पत्थर क्यों मारा। योंग की हालत भी बिल्कुल मेढक की तरह हो चुकी थी। वो स्योंगा पे नजर रखना शुरू करता है। एक दिन वो शहर जाती है, योंग भी उसे फॉलो करते हुए जाता है। पास में ही योंग की बेटी और दामाद काम करते थे। वो एक हॉस्पिटल में डॉक्टर थे, इसलिए वो उनसे मिलने के लिए चला जाता है। पर जब वापस आता है तो देखता है कि स्योंगा उस पे नजर रख रही है, यानी अब स्योंगा को उसके बच्चों के वर्क प्लेस के बारे में भी पता चल गया था। इससे योंग बेहद डर जाता है। वो उसे कन्फ्रंट करने जाता है, जिससे रोड में उसका एक्सीडेंट होते होते बचता है, जिससे उसके बेटी दामाद काफ़ी परेशान हो जाते हैं। इसके बाद योंग अपने फ्रेंड चाई से मिलने हॉस्पिटल जाता है। दरअसल वो पास के ही एक हॉस्पिटल में एडमिट था, क्योंकि उसके पैर में फ्रैक्चर आ गया था। यहाँ वो चाई को बताना चाहता है कि पिछली रात जो औरत तुम्हारे होटल में आई थी, पर एसी खराब होने की वजह से तुम उसे मेरे होटल ले आए थे, उस औरत ने अपने ही बेटे का खून कर दिया था। पर तभी योंग को ऐसा लगता है कि सोंगा उनकी सारी बातें सुन रही थी और अचानक उसने फायर एक्सटिंग्विशर से चई पे हमला करके उसे मार डाला। इसी डर से वो बात बदल देता है और चाई को सच्चाई नहीं बता पाता। वो वापस अपने घर जाता है। थोड़ी ही देर में सोंगा भी आती है, पर वो अपने साथ नर्सरी से ढेर सारे प्लांट्स लेकर आई थी। वो ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। वो योंग के साथ में लंच करने के लिए भी पूछती है। अब योंग को लगता है कि स्योंगा तो मेरे बारे में सब जानती है, पर मैं उसके बारे में कुछ नहीं जानता, इसलिए वो उसके बारे में और जानने के लिए उस पे नज़र रखना शुरू कर देता है। वो उसके नामौजूदगी में उसका लैपटॉप चेक करने की कोशिश करता है, मगर पासवर्ड लगे होने की वजह से वो उसे लेकर शहर चला जाता है ताकि वो पासवर्ड क्रैक करवाकर उसकी इंफॉर्मेशन निकलवा सके, पर उसे अपने लैपटॉप के साथ जाते हुए सोंगा देखकर मुस्कुराती है। कंप्यूटर स्टोर पे योंग को पता चलता है कि पासवर्ड रिमूव करने के लिए पहले लैपटॉप को फॉर्मेट करना होगा, जिससे इसका सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। ये जानकर योंग लैपटॉप वापस घर ले जाता है, पर वहाँ वो देखता है कि उसका पूरा घर प्लांट से भरा हुआ है। साथ ही स्योंगा ने कई सारे पेंटिंग बनाई है और उन्हें स्विमिंग पूल में फेंक दिया था और अगले दिन तो वो हद ही कर देती है। वो योंग के घर के फर्नीचर वगैरह को आदमी बुलवा कर ले जाने को कहती है, जिससे योंग को बहुत गुस्सा आता है। वो उन लोगों से कहता है कि सारे सामान जहाँ से उठाए हैं वहीं रख दो, इस घर का मालिक मैं हूँ। फिर वो स्योंगा के पास जाता है जो स्विमिंग पूल में थी। वो उसे देखकर कृपी से स्माइल करती है और गुस्से में योंग उसका सर पानी में डुबाकर उसकी जान ले लेता है, जिससे स्योंगा का बॉडी पानी में तैरने लगती है। पर कुछ ही देर में वो उठकर खड़ी हो जाती है, क्योंकि वो तो बस नाटक कर रही थी। पर इस घटना के बाद दोनों के बीच एक अजीब सी खामोशी होती है। अगले दिन वो अचानक योंग के पास आकर कहती है कि मुझे मूवी देखना है, इसलिए मेरा लैपटॉप दे दो। योंग उसे देते हुए कहता है कि मेरे कुछ सवाल है।
और उन सवालों पे चर्चा डिनर के टाइम होती है। पर योंग डर के मारे स्योंग के हाथों के बनाए हुए खानों को इग्नोर करता है। तब वो सारा खाना पहले टेस्ट करके कहती है, देखा इसमें जहर नहीं मिलाया है मैंने, ये बिल्कुल सेफ है। तब वो खाते हुए उससे पूछता है कि तुमने ह्योन के साथ क्या किया? वो कहती है, कौन ह्योन? तब वो कहता है कि झूठ बोलकर कोई फायदा नहीं है, तुम यहाँ ह्योन के साथ आई थी और जाते वक्त अकेली गई थी। मैंने कार के डैश कैम में ये चीज देख लिया था, तुम्हारे रूम में खून के धब्बे थे, साथ ही दो टॉवल भी मिसिंग है और बाथरूम में ब्लीच की बू थी। इस पे सोंगा काफी एटीट्यूड में जवाब देती है कि तो आपने इतना सब देखने के बाद क्या कर लिया? आपके पास सबूत के तौर पे सिर्फ डैश कैम फुटेज है जो मुझे गिल्टी प्रूव करने के लिए काफी नहीं है। अगर आप पुलिस के पास जाकर सारी सच्चाई बता भी देते हैं तो आप पे सबूत मिटाकर एक साल तक चुप रहने का इल्जाम लगेगा और ऐसा मैं नहीं चाहती कि आपके साथ हो, तो क्यों ना आप अपने यह प्रॉपर्टी मुझे बेच दे। देखिए, मुझे नहीं पता कि इस घर से आपका क्या जज्बात जुड़ा हुआ है, पर मेरे तो काफी गहरे जज्बात जुड़े हुए हैं। जब तक मैं यहाँ नहीं आई थी तब तक मैं अपनी काबिलियत से अनजान थी। इस घर ने मुझे मुझसे रूबरू करवाया। वैसे अगर आप नहीं बेचेंगे तो कोई बात नहीं, मैं बीच बीच में महीने भर की छुट्टियां मनाने आती रहूंगी। सियोंगा को नहीं पता था कि ये सारी बातें योंग ने रिकॉर्ड कर ली है। अगली सुबह वो योंग को जल्दबाजी में कहीं जाते हुए देखकर सोच में पड़ जाती है। वो योंग का रूम चेक करती है, उसमें उसे छोटी सी न्यू मोबाइल की बॉक्स दिखती है। साथ ही योंग की लैपटॉप भी गायब थी। ये देखकर वो सारा माजरा झट से समझ जाती है। दूसरी ओर योंग पुलिस स्टेशन के सामने वाले रोड पे खड़े होकर सोच रहा था कि मुझे सच में क्या करना चाहिए, पुलिस कंप्लेन करने का नतीजा क्या होगा। तभी सोंगा तेजी से अपनी गाड़ी से योंग की कार का एक्सीडेंट कर देती है, जिसमें वो खुद भी जख्मी होती है पर योंग की हालत ज्यादा खराब हो जाती है, जिसकी वजह से पुलिस वाले योंग को हॉस्पिटल में एडमिट करवाते हैं, पर वहां भी सोंगा पहुंच जाती है। इसलिए किसी तरह योंग हॉस्पिटल से फरार हो जाता है। जब वो अपने घर आता है तो देखता है कि सोंगा बड़े ही आराम से पेंटिंग कर रही है और उससे वो इतनी कैजुअली बात करती है जैसे उन दोनों के बीच कोई दिक्कत ही नहीं थी। वो पूछती है कि कैब लेकर आए हो आप? मुझे बोलते तो मैं अपनी लग्जरी कार में ले आती। देखो मैंने गाड़ी से तुम्हारी वो बैग निकाल कर फेंक दिया है जिसमें डैश कैम फोटोज और ऑडियो रिकॉर्डिंग थी। अब कोई सबूत ही नहीं है तो बेफिक्र होकर जी सकते हो।
इस पे योंग कहता है कि अब जब तुमने सबूत मिटा ही दिए तो तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस तुम यहाँ से चली जाओ। पर वो जाने से साफ़ इनकार कर देती है। तब योंग अपने फ्रेंड चाई के पास जाता है और उससे कहता है कि अगर कोई जिद्दी रेंटर आ जाए और वो वापस जाने को तैयार ना हो तो क्या किया जाए। तब चाई कहता है कि रेंटर जितना भी जिद्दी हो, अगर उसका टाइम पूरा हो गया है और नए रेंटर आ जाए तब उसे घर खाली करनी ही पड़ेगी। योंग को ये आइडिया सही लगता है और वो कुछ नए लोगों की एप्लीकेशन सिलेक्ट कर लेता है, जिसके बाद एक आदमी अपनी बीवी बच्चों के साथ वहाँ छुट्टियाँ मनाने आते हैं, जिससे स्योंगा हैरान हो जाती है। योंग उसकी कॉल भी पिक नहीं करता, इसलिए नए रेंटर पुलिस को बुला लेते हैं। ऑफिसर स्योनाटाई स्योंगा को पहचान लेता है कि अरे तुमने ही तो पुलिस एक्सीडेंट के बाहर कार एक्सीडेंट किया था। नए रेंटर के पास ऑनलाइन बुकिंग के प्रूफ थी और सोंगा ने कैश देकर बुकिंग की थी, इसलिए उसे अपना बोरिया बिस्तरा लेकर गेस्ट हाउस खाली करना पड़ता है। पर वो वहाँ से जाने के बजाय योंग के निजी रूम में अपना बसेरा बसा लेती है, जिससे ऑफिसर स्योनटाई को सोंगा पे रहम आ जाता है। उसे लगता है कि ये बेचारी लड़की को मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है। वो उसे थोड़ा थोड़ा फ्लर्ट भी करने की कोशिश करता है, पर सोंगा उसे भाव नहीं देती। आगे उसे नए गेस्ट के बच्चों से काफी इरिटेशन होती है, क्योंकि उसे बच्चे बिल्कुल नहीं पसंद है। फिर भी किसी तरह वो उन्हें बर्दाश्त करती है। जब नए गेस्ट जाने लगते हैं तो वो राहत की सांस लेती है, लेकिन motel की चाबी लेने और लॉन्ड्री के लिए कपड़े और टावल वगैरह ले जाने को योंग ने लॉन्ड्री वाले को भेज दिया था। इससे पहले कि स्योंगा लॉन्ड्री वाले से निपटती, वह नए रेंटर के तौर पे कुछ टीनेजर आ जाते हैं। वो पूरी बदमाशी शुरू कर देते हैं, जिससे स्योंगा का पूरा दिमाग खराब होता है। उसे इतना शोरगुल में पेंटिंग करने में भी दिक्कत हो रही थी। ऊपर से एक लड़की स्योंगा के पास आकर उससे कहती है कि आंटी, ऑनर ने कहा है कि इस रूम के वॉशरूम में ढेर सारे टूथब्रश है, उनमें से मुझे दो ब्रश चाहिए। स्योंगा इरिटेट होते हुए कहती है कि आंटी किसे बोल रही हो, मैं तुम्हें आंटी दिखती हूँ क्या? फिर वो उसे टूथब्रश भी दे देती है, पर जाते वक्त वो लड़की फिर से उसे आंटी कहती है, जिससे उसका दिमाग खराब हो जाता है। वो उस लड़के के साथ बहुत बुरी तरह से बर्ताव करते हुए कहती है कि तुम लोग अंडर एज हो ना और यहाँ शराब पी रही हो, बुलाओ क्या पुलिस को। फिर वो धक्के मारकर उस लड़के को उस रूम से निकाल देती है, जिसका बदला वो टीनेजर ग्रुप अगले दिन जाते वक्त लेता है। वो स्योंगा जिस रूम में रह रही थी उस रूम के शीशे पत्थर मारकर तोड़ देते हैं और जाते वक्त आंटी आंटी चिल्लाते हैं। इससे सोंगा काफी परेशान हो जाती है। अगले दिन एक जवान लड़कों का ग्रुप कॉल करके योंगा को ये कहकर बुलाता है कि ये लड़की हमें घर की चाबी नहीं दे रही है। पर वहाँ आने के बाद योंग को पता चलता है कि ये तो स्योंगा की एक चाल थी।
दरअसल उसने ऑफिसर स्योनटाई से मदद मांगी थी, ये कहते हुए कि मैंने योंगा को एक दो महीने का एडवांस पेमेंट कैश में कर दिया है और अब वो मेरा कॉल पिक नहीं करते, ऊपर से वो नए नए गेस्ट भेजते हैं जिससे मुझे प्रॉब्लम हो रही है। इसलिए ऑफिसर स्योनटाई स्योंगा के साइड लेकर योंग से कहता है कि तुम इस अबला नारी को इस तरह से क्यों परेशान कर रहे हो। नेक्स्ट सीन में स्योनटाई और उसके फ्रेंड स्योंगा के साथ पूल में खूब मस्ती करके रात में वहां से निकल जाते हैं, पर स्योनटाई रुक जाता है। वो रात में स्योंगा और योंग के साथ डिनर करता है। डिनर के बाद अकेले में स्योंगा योंग से कहती है कि अंकल आप मेरे साथ पैचअप क्यों नहीं कर लेते, वो स्योनटाई है ना, मुझे अबला नारी समझकर बहुत बकबक करता है, मुझे वो बिल्कुल पसंद नहीं, आप मेरे साथ अच्छे से बिहेव कीजिएगा तो मैं उसे यहाँ से भेज दूंगी। फिर वो योंग को काफी उलझुल बातें बोलने लगती है, जिससे गुस्से में योंग स्योंगा पे हाथ उठाकर वहाँ से जाने लगता है। आवाज सुनकर स्योनटाई गुस्से में योंग को सबक सिखाना चाहता है। तब स्योंगा स्योनटाई को किस करते हुए सेड्यूस करके रोक लेती है। कुछ देर बाद वो वापस आता है तो देखता है कि ये दोनों उसके ही कमरे में क्लोज हो रहे हैं। ये देख गुस्से में योंग स्योन टाई को मारने लगता है। उसने पुलिस को भी पहले ही बुला लिया था। उसने स्योन टाई के खिलाफ शिकायत की थी कि वो अपनी पोजीशन का मिसयूज करके मुझे परेशान कर रहा है, इसलिए स्योन टाई के सीनियर ऑफिसर उसे स्योंगा से दूर रहने की सलाह देते हैं। मगर फिर भी स्योन टाई कुछ दिनों की छुट्टी लेकर स्योंगा के पास जाता है, लेकिन वहाँ उसे स्योंगा के रूम से वो बैग मिल जाता है जिसे स्योंगा ने छिपाकर रखा था। उसे उसमें डैश कैम फुटेज और ऑडियो मिल जाती है, जिससे वो सारा माजरा समझ जाता है, इसलिए वो डरकर वहां से भागने लगता है। पर आगे उसे स्योंगा अपनी कार से आते हुए दिख जाती है। वो स्योनटाई के हाथों में वो बैग देखकर समझ जाती है कि मेरा पर्दा फाश हो चुका है, इसलिए वो स्योनटाई को खेत में गाड़ी से कुचलकर जान से मार देती है और फिर योंग को कॉल करती है। पर इससे पहले वो उसे अपनी बात बता पाती, योंग अपना रेंटल हाउस बेचने को तैयार हो जाता है। इसके लिए वो उससे कुछ दिनों की मोहलत मांगता है, जिससे वो बेहद खुश हो जाती है। दूसरी ओर हम सेंगजुन के बेटे गिहो को देखते हैं। एक फ्लैशबैक से हमें पता चलता है जिस रात सहको चियोल ने उस लड़की का खून उसके motel में किया था, उस रात ही गो वीडियो गेम चुराने के लिए motel आया हुआ था और उसने चियोल को अपने कंधे पे बेहोश लड़की ले जाते हुए देख लिया था। तब चियोल ने उसे अपनी कैप पहनाकर कहा था कि तुम एक भूत हो, तुमने ना कुछ देखा और ना ही कुछ सुना है। इससे ही को बुरी तरह से डरकर वहां से भाग गया। पर इसके बाद जो कुछ भी उसके फैमिली को सहना पड़ा उसकी वजह से उसे काफ़ी गिल्ट फील हुआ और वो बदले की आग में जलने लगा। बड़े होने के बाद उससे चोल को मारने की पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग की। चोल की मॉम जिस हॉस्पिटल के जिस रूम में एडमिट थी, वहीं उसने अपने डैड के फ्रेंड जोंग की मॉम को एडमिट करवाया। चोल की मॉम के बेड खिड़की के साइड था। स्नाइपर गन से उसे उस एरिया को अपने निशाने पे ले लिया ताकि जब भी चोल अपनी मॉम से मिलने आएगा तो वो उसे शूट करके मार डालेगा। चोल का केस काफ़ी फ़ेमस हुआ था। वक्त वक्त पे वो अभी न्यूज़ में डिस्कस किया जाता था। इसलिए योंग को लगा कि कहीं मेरे motel की हाल भी लेक व्यू motel की तरह ना हो जाए, इसलिए वो उस केस की हकीकत जानने में जुट गया। तब उसे पता चला कि जिस रूम में चोल ने कत्ल को अंजाम दिया था, उसी रूम में हिगो की मॉम ने खुद की जान ले ली थी और उसके डैड सैंगजुन पागल हो गए थे। इस बात को इतनी साल गुजर गई थी, पर अभी उन्हें लगता था कि साल 2001 चल रही है। उनकी वाइफ किसी रेस्टोरेंट में काम करती है और उनका 11 साल का बेटा अपनी आंटी के साथ रहता है। इससे योंग को सैंगजुन और उसके परिवार के लिए बहुत बुरा लगता है। फिर वो उसे motel को देखने जाता है, पर वहाँ हिगो उसे पुलिस वाला समझकर बंदी बना लेता है। पर उसी दिन चोल अपनी मॉम से मिलने हॉस्पिटल आता है, पर इससे पहले कि हिगो उसे शूट करता, चोल की मॉम उसे अलर्ट कर देती है, जिसकी वजह से वो नीचे झुक जाता है और हिगो का निशाना चूक जाता है। पर गोली चलने की आवाज़ से पुलिस अलर्ट हो जाती है। वो गोली चलाने वाले को ढूँढने के लिए बाहर जाती है और तब तक में हीगो हॉस्पिटल में आकर चोल को जान से मार डालता है। मरते वक्त वो रिवील भी कर देता है कि मैं वही भूत हूँ जिसे तुमने चुप रहने को कहा था। इसके बाद हीगो हॉस्पिटल के खिड़की से कूदकर वहाँ से भागने में कामयाब हो जाता है। फिर वो वापस अपने motel आकर योंग को रिहा कर देता है और फिर खुद को शूट करके मारना चाहता है, लेकिन सही वक्त पे वापस आकर योंग हिगो की जान बचा लेता है। फिर वो उसे बताता है कि मैं कोई पुलिस वाला नहीं हूँ, बल्कि मैं तो तुम्हारा दर्द समझना चाहता था। इसके बाद स्योंगा योंग को कॉल करके बुलाती है। इस बार उसने कुछ बड़ा ही कांड कर दिया था। हीगो की स्टोरी जानकर योंग समझ जाता है कि गलत करने वाले के साथ देना या चुप रहना कोई सॉल्यूशन नहीं है। हमें गलत करने वालों को उसके किए की सजा देनी होगी। इसलिए वो हिगो की कैप और गन लेकर स्योंगा को मारने के लिए निकलता है। इसके बाद स्टोरी एक दिन पहले शिफ्ट होती है। योंग के फ्रेंड चाई को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया था, इसलिए वो बैसाखी के सहारे योंग से मिलने उसके घर जाता है, पर वहाँ उसे स्योंगा मिलती है, जिसके तेवर देखकर वो समझ जाता है कि योंग जो बदतमीज गेस्ट को निकालने का उपाय पूछ रहा था, वो बदतमीज गेस्ट स्योंगी है। वो बड़ी ही सख्ती से स्योंगा को यहाँ से जाने को कहता है, पर इस वक्त वो भड़क जाती है। वो उससे काफ़ी बदतमीजी से बात करने लगती है। तब चाय उसे स्लैप कर देता है। इससे तो स्योंगा अपना कंट्रोल ही खो देती है।
वो पहले तो चाय के गर्दन पे स्क्रू ड्राइवर से स्टैब करती है और फिर उसकी बैसाखी छीनकर उसे ही खूब पीटती है, जिससे चाय बुरी तरह से जख्मी हो जाता है। इसके बाद स्योंगा चाय के फ़ोन से योंग के डॉटर ईसु को मैसेज करके घर पे बुलाती है। घर आने पे ईसु बैसाखी देख लेती है, पर स्योंगा को कुछ नहीं बोलती। स्योंगा उसे वाइन पिलाते हुए बातें करती है, जिससे थोड़ी ही देर में ईसु को उस पर शक हो जाता है कि उसने उसके डैड के साथ ज़रूर कुछ बुरा किया है। तब वो ईसु को बता देती है कि मैं और तुम्हारे डैड पार्टनर इन क्राइम है। दरअसल मैंने यही अपने स्टेप सन को मारकर उसकी बॉडी को केमिकल से गला दिया था और इस सारे सबूत को सफ़ाई करने में तुम्हारे डैड ने मेरा साथ दिया था। अब वो ये घर मुझे बेचने का वादा करके कहीं गायब हो गए हैं। ईसु को पता था कि ये घर उसके डैड के लिए कितनी अहमियत रखती है। दरअसल जब उसकी मॉम को कैंसर डिटेक्ट हुआ था, तब उन्होंने शहर से दूर यह घर बनाया था। उनके मरने के बाद डैड ने इसे गेस्ट हाउस में बदल दिया, पर ये मॉम की निशानी है तो वो इसे कभी नहीं बेचेंगे। ज़रूर स्योंगा उन्हें ब्लैकमेल कर रही है। तभी स्योंगा रिवील करती है कि मैंने तुम्हारे वैन में नींद की गोली मिक्स कर दी थी, तुम जल्द ही बेहोश हो जाओगी और फिर तुम्हारी मदद से मैं तुम्हारे डैड को यहाँ बुलाकर ये घर अपने नाम करवाऊँगा। ये सुनते ही ईसो जल्दी से घर के बाहर जाती है और बैसाखी लेकर सोंगा पे हमला करती है। ऐसा लग रहा था जैसे पहली बार सोना को कोई उसके टक्कर का मिला है। वो सोंगा को बुरी तरह से जख्मी कर देती है, पर लास्ट में वो ईसु के पेट में नाइफ से स्टैब करके उसे एक बैग में डालकर कहीं छिपा देती है। फिर वो कॉल करके योंग को बुलाती है। गुस्से में योंग गन लेकर आता है। वो आज तो उसे मार ही देना चाहता था, पर जब उसे पता चलता है कि उसने ना सिर्फ़ उसकी बेटी को बल्कि उसके दोस्त की भी हालत खराब कर दी है, तो वो सबसे पहले चाय को हॉस्पिटल में एडमिट करवाता है। फिर वो स्योंगा से हिसाब चुकता करने के लिए वापस आता है। तब स्योंगा उसे एक ऑफ़र देती है कि अगर तुम्हें अपनी बेटी की जान बचानी है तो मुझे ज़िंदा छोड़ दो, मैं यहाँ से हमेशा के लिए चली जाऊँगी और लौटकर कभी वापस नहीं आऊँगी। तभी ऑफिसर मिन योंग को कॉल करने लगती है, जिससे स्योंगा और डर जाती है। तब वो खुद को जाने देने और उसके एक और जुर्म को दफनाने के बदले योंग की बेटी उसे लौटाने को तैयार हो जाती है। वो योंग को लेक के पास ले जाती है। वो बैग खोलती है तो हैरान हो जाती है क्योंकि बैग खाली पड़ा था। तभी पुलिस चारों ओर उसे घेर लेती है। दरअसल ऑफिसर मिन स्योंगा पे नज़र रखे हुए थी। उसने हाल फ़िलहाल में उसे सुपरमार्केट में पागलों की तरह शॉपिंग करते हुए देखा था, जहां वो ब्लीचिंग की बड़ी वाली बोतल खरीद रही थी। और फिर लॉन्ड्री वाले ने भी सोंगा का सैको होने वाली बात मिन को बता दी थी। इसलिए जब योंग चाई को हॉस्पिटल में एडमिट करवाकर वापस आ रहा था, तब योंग ने उन्हें सारी हकीकत बताते हुए कह दिया था कि अगर आप आज ही सोंग को अरेस्ट नहीं करोगे तो मैं उसका खून कर दूँगा। इसलिए जब तक योंग घर जाकर सोंगा को अपनी बातों में उलझा रहा था, तब तक पुलिस ईसो को ढूंढ रही थी और ईसो के मिलने के बाद ही मिन ने योंग को कॉल किया था, जो कि एक हिंट था कि वो मिल गई है। अब तुम सोंगा को लेकर आओ और हम उसे रंगे हाथ पकड़ लेंगे। सच्चाई जानकर सोंगा पागलों की तरह चिल्लाने लगती है और योंग जल्द से हॉस्पिटल जाता है, जहां उसे पता चलता है कि उसकी बेटी प्रेग्नेंट थी। सोंगा के स्टैब करने की वजह से ईसो की और उसकी बेबी की जान खतरे में है। ये जानकर योंग बहुत दुखी होता है। वो अपनी बेटी और अपने दोस्त की इस हालत के लिए खुद को जिम्मेदार मानता है। तब ऑफिसर मिन उसे मेढक की कहानी सुनाते हुए कहती है कि इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, आपको किसी और के किए की सजा मिल रही है। तब योंग मिन को बताता है कि सोंगा मुझसे एक जुर्म को खत्म करने में मदद मांग रही थी, पक्का उसने किसी और का भी खून किया है। ये जानने के बाद कस्टडी में मिन सोंगा से पूछताछ करती है, पर वो अपने मुंह से चू तक नहीं निकालती। दरअसल वो एक अमीर बाप की सैको बिगड़ैल बेटी थी। उसे पता था कि जल्द ही उसके डैड वकील भेजकर उसे छुड़ा लेंगे और होता भी ठीक ऐसा ही है। इस बात को लेकर मिन और उसके शेफ में बहस हो जाती है। तब मिन बिना शेफ के मदद के ही कॉर्नफील्ड की जांच करवाती है और उसे वहां से ऑफिसर सियोनटाई की लाश दो टुकड़ों में मिलती है। दूसरी ओर रिहा होने के बाद सियोंगा लॉन्ड्री में आग लगा देती है, क्योंकि उसने पुलिस में उसके खिलाफ गवाही दी थी। ये करके सियोंगा को बहुत मजा आता है। फिर वो देश से भागने के लिए अपना पासपोर्ट लेने योंग के घर जाती है, पर तभी वहाँ सियोंगा का हस्बैंड जैसी हाथों में गन लेकर अपने बेटे की मौत का बदला लेने आ जाता है। दरअसल उससे शादी करने के बाद सियोंगा को पता चलता है कि जैसिक ने उससे शादी सिर्फ इसलिए की थी ताकि ह्योन को माँ का प्यार मिल सके। इसी बात से सियोंगा को खुन्नस होती है, इसलिए उसने हस्बैंड जैसिक को डोमेस्टिक अब्यूज में फंसाकर जेल भेजा दिया था। जब वो रिहा हुआ तब सियोंगा के डैड ने उसे सारी सच्चाई बता दी। दरअसल अब वो भी सियोंगा के कारनामों पे पर्दा डाल डाल कर थक चुके थे। सियोंगा जल्दी से मदद मांगने के लिए अपने डैड को कॉल करती है, पर उसके डैड उसके लैपटॉप की फोटो देख रहे थे।
जिसमें उसने खून करने के बाद खून के साथ बड़े ही स्टाइल से ढेर सारे फ़ोटो क्लिक किए थे। इधर योंग भी स्योंगा को मारने आ जाता है, पर यहाँ वो जैसी को उस पे गन ताने हुए देखता है। अब स्योंगा एक और चाल चलती है। वो अपने हस्बैंड से कहती है कि योंग को मार दो, तभी मैं तुम्हें बताऊँगी कि मैंने तुम्हारे बेटे को कहाँ दफनाया है। जिसके बाद गुस्से में जैसे के गोली योंग के आर्म पे मारता है और दूसरी गोली चोंगा के पेट में मारता है। फिर वो उसे जान से मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ ऑफिसर मिन आकर हथियार फेंकने को कहती है। तब योंग बीच में आकर कहता है कि ये आदमी कुछ गलत नहीं कर रहा है, इसे रोकने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी जैसे गन नीचे रख देता है, जिससे फटाक से स्योंगा उठाकर ऑफिसर मिन के आर्म पे शूट करके वहाँ से भागने लगती है। लेकिन जैसे उसके पीछे जाकर उसे शूट करके मार डालता है। स्योंगा स्विमिंग पूल में गिर जाती है, जिससे स्विमिंग पूल खून खून हो जाता है। मगर स्योंगा के डैड जैसी को छुड़वा लेते हैं, क्योंकि वो उसका दर्द समझ सकते थे। इसके बाद ऑफिसर मिन अच्छे से तहकीकात करती है और पता चल जाता है कि जिस गन से जैसिक ने स्योंगा को मारा, वो गन गिहो की थी और गिहो ने ही एक साइको किलर चियो को मारा था। वो गिहो से मिलकर उससे कन्फ्रंट करती है, पर उसे पता था कि उसके परिवार के साथ कितना गलत हुआ था, इसलिए वो इस केस को बंद कर देती है। दूसरी ओर हम योंग और चाई को लॉन्ड्री वाले के पास देखते हैं, जिसने लॉन्ड्री के जलने के बाद उसे कॉफ़ी शॉप बना दिया था, जिससे वो बेहद अमीर हो गया था। वहीं योंग की बेटी दामाद और ग्रैंड चाइल्ड अब शहर छोड़कर उनके साथ रहने आ चुके थे। अब उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी रेंट पे देना बंद कर दिया था। इसी हैप्पी नोट के साथ ये सीरीज़ यहीं पे खत्म होती है। तो दोस्तों, स्योंगा की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना। वैसे दोस्तों, कुछ दिनों पहले ही मैंने एक ऐसी ही मूवी की स्टोरी को एक्सप्लेन किया था, जिसे अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे ज़रूर से देख लेना। सो वेल गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.